दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल कॉमिक्स का खजाना में। और आज के दिन हम लोग पढ़ने जा रहे हैं bankelal aur maut ka trishul का part 3. और आप सभी को हैप्पी दीपावली, क्योंकि ये वीडियो मैं दीपावली के दिन ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये मुझे पता नहीं कि मैं ये कब अपलोड करूँगा। वाह, मज़ा आ गया मदलता, ये तो अपना इनाम। अरे सुनो, वह यह नाच नाच गाने की महफिल आज फिर दोपहर से शुरू होगी। जी महाराज। इसको कहते हैं राजा जो जिंदगी का आनंद लेता है। उस एक था विक्रम सिंह जो कंजूस कहीं का। लेकिन एक दिन इसी राग रंग की महफिल में, महाराज आप इन राग रंग की महफिलों में अपना मूल उद्देश्य भी भूल गए, मालूम होते हुए भी। कैसे भूल उद्देश्य? महाराज आप तो सारी पृथ्वी पर अपना राज्य करने के उद्देश्य से दैत्य नगरी से निकले थे। ओ हाँ, याद आया। सेनापति कालांत, अब हमारे इस उद्देश्य को तुम और bankelal मिलकर पूरा करोगे। और शक्ति माँ से मिली मेरी तलवार bankelal के पास रहेगी और तुम लोग आज ही विजय प्राप्त कर विजय यात्रा पर रवाना होगे। हैं, यह क्या? फिर दैत्यराज की आज्ञा पर दैत्य और विशालगढ़ की सेना के साथ bankelal विजय यात्रा पर निकल पड़ा। सेनापति कालांत, मेरे ख्याल से तो हमें सबसे पहले पड़ोस में सुंदर नगर राज्य पर आक्रमण करना चाहिए। bankelal, तुम्हारे हाथों में माँ शक्ति की तलवार है, अतः तुम जिधर भी चलोगे विजय हमारी ही होगी। आक्रमण, आक्रमण। फिर रूपनगर, आई मारो मारो इनको। शक्तिनगर, बंदी बना लो इस राजा को। हा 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 हा। ब-, ब-, bankelal. और फिर महाराज की जय हो। महाराज अब आप सारी पृथ्वी के स्वामी हैं और ये है आपके बंदी। वाह bankelal, तुमने हमें खुश कर दिया। अब तुम आज अभी ही इन सारे बंदियों को यहीं भरे दरबार में एक एक करके मौत के घाट उतार दो। नहीं महाराज, फिलहाल इन्हें इस तरह मारना ठीक नहीं। ये हारे हुए सही, आखिर है तो राजा महाराजा ही। और महाराज मैं चाहता हूँ कि क्यों ना इन सारे राजाओं से हम कुछ दिन खेतों में बैलों की जगह हल चलवाए। हा। दुष्ट bankelal, तुम कभी हमें इस तरह भी अप, अप, अपमानित करोगे, हमने यह सोचा नहीं था। दुष्ट, तो इसका मतलब राजा विक्रम सिंह अभी तक तुम्हारे रूप में एक आस्तीन का सांप पाल रहे थे।
किस तरह फड़फड़ा रहे हैं ये सारे राजा, महाराजा। राजा महाराजा, अब आएगा मज़ा खेल का। ही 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 ही। Bankelal, तुम कल से ही इन सबसे खेतों में बलों की जगह हल चलवाओ। हम भी तो देखें बैलों की जगह हल में जूते हुए ये राजा कैसे लगते हैं। हा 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 हा। जी, जी, जी महाराज। हे भगवान, यह तू हमारी कैसी परीक्षा ले रहा है। फिर दूसरे दिन, हा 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 हा। हे भगवान, यह दिन दिखाने से पहले ही तुझे तूने मुझे अपने पास क्यों नहीं बुला लिया। हुर हुर, उफ उफ उफ। दुष्ट Bankelal, जल्द ही तुझे तेरे पापों की सजा मिलेगी। आ आ आ आ, आ। पहले तुम तो अपने पापों की सजा भोग लो राजा चंदन सिंह, फिर जब मेरा समय आएगा तो देखा जाएगा। कमबख्तो, कई बार मुझे तुम लोगों के कारण मुसीबत का सामना करना पड़ा है। अब मैं तुम लोगों से गिन गिन कर बदला लूँगा। हा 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 हा। हट टिक टिक हट। उधर आ, आँखें खोलो राजा विक्रम सिंह, आँखें खोलो। अगले ही पल जब राजा विक्रम सिंह ने अपनी आँखें खोली तो वह बुरी तरह से चौंक पड़ा। अरे अरे अरे, ये यह मैं कहाँ आ गया? फिर अगले ही पल राजा विक्रम सिंह की आँखों के सामने अपनी चेतना खोने के पूर्व का दृश्य घूम गया। धड़ाक आ। Bankelal, आस्तीन के सांप, मैं तुझे जीवित नहीं छोड़ूँगा। तभी राजा विक्रम सिंह, तुम्हें अपने आप को जीवित पाकर खुशी नहीं हुई है क्या? आई हाँ, मुझे आश्चर्य है कि मैं यहाँ कैसे पहुँचा और यह कौन सी जगह है और आप कौन है श्रीमान? राजा विक्रम सिंह, यह पाताल लोक है और मैं यहाँ का राजा देवव्रत हूँ। और रही बात कि तुम यहाँ कैसे पहुँचे, उसके विषय में मैं तुम्हें बताता हूँ। पाताल लोक? हाँ, आज से करीब बीस दिन पहले जब तुम बेहोशी की अवस्था में नींद नदी की गहराइयों में डूबते चले जा रहे थे तो आ भोजन, मजा आ गया, यम यम। फिर एक साथ कई जल जीव तुम्हारे ओर लपके, लेकिन तुम्हारे बेहोशी जिस्म तक पहुँचने से पहले ही आई आ उई माँ ओह, कोई अज्ञात शक्ति उन्हें दूर फेंक रही थी। मेरा सेनापति मकार मकारसुर जो यह दृश्य देख रहा था चौंक पड़ा। ओ आश्चर्य, ऐसा लगता है जैसे इस मानव की रक्षा कोई अदृश्य ताकत कर रही है। मुझे उस मानव को महाराज के सामने ले चलना होगा। भागो भागो। इसके बाद जब सेनापति मकारसुर ने तुम्हें उठाकर यहाँ लाने के लिए तुम्हारे शरीर को स्पर्श किया तो उन्हें आश्चर्य हुआ। अरे, अभी कुछ देर पहले जब इसे अपने भोजन समझकर इसके शरीर तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा था तो ऐसा लग रहा था कि कोई अदृश्य सुरक्षा चक्र चल रहा है, लेकिन अब तो ऐसी कोई भी बात नहीं लगती।
फिर तुम्हें यहाँ लाया गया और जब मकासुर ने मुझे पूरी बात बताई तो एक पल के लिए मैं हैरान रह गया। ओह, कितनी अजीब बात बता रहा है ये पाताल लोक का राजा। मुझे तो यह सब एक स्वप्न जैसा लग रहा है। लेकिन अगले ही पल, हैरान मत हो देवव्रत, इसकी सुरक्षा मैं कर रहा था। प्रभु आप, प्रभु पहले आप मेरा प्रणाम स्वीकार करें। फिर मुझे आशीर्वाद देने के बाद भगवान शंकर बोले, वत्स देवव्रत, पृथ्वी पर धर्म कर्म जीवित रहे उसके लिए राजा विक्रम सिंह का जीवित रहना आवश्यक है। लेकिन अभी इसे लगभग बीस दिनों तक पृथ्वी पर खतरा है, अतः तुम्हें इस बीस दिनों तक अपने पास ही रख रखना होगा। जी भगवान। इतना कहकर शंकर भगवान आलोप हो गए। फिर मुझे कहने पर तुम्हें बीस दिन तक निरंतर नींद की औषधि दी जाती रही और क्योंकि आज इक्कीसवां दिन है, अतः शंकर भगवान के कहे अनुसार खतरे का समय टल चुका है। अतः आज तुम्हें मैंने वस्तु स्थिति से अवगत करा दिया है। अब जब भी तुम चाहोगे तुम्हें पृथ्वीलोक पहुंचा दिया जाएगा। धन्यवाद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद पाताल लोक के राजा देवव्रत। मैं आज ही इस समय पृथ्वी लोक जाना चाहूँगा। जैसी तुम्हारी इच्छा राजन। फिर थोड़ी ही देर बाद जल्द ही मकारासुर ने राजा को जंगल में बहती नदी के तट पर पहुंचा दिया। महाराज, मैं तुम्हारे और तुम्हारे महाराज का यह उपहार कभी नहीं भूलूंगा। राजन, अब आप मुझे इजाजत दें। फिर राजा विक्रम सिंह पैदल पैदल विशालगढ़ राज्य की ओर बढ़े, लेकिन अभी वह कुछ ही दूर पहुंचे थे कि तभी, ओफ, मेरे समझ में नहीं आता कि हम लोग Bankelal से वह तलवार कैसे हासिल करें। हाँ सेनापति जी, दैत्यों से छुटकारा पाने के लिए लिए उस तलवार को हमारे पास होना अति आवश्यक है। Bankelal का जिक्र करने वाले ये लोग कौन हो सकते हैं और ये किस तलवार की बात कर रहे हैं? मुझे देखना समझना चाहिए। राजा आगे बढ़ा तो सबसे पहले उसे पर मंत्री कर्म सिंह की नजर पड़ गई। महाराज, आप, मैं कहीं कोई सपना तो नहीं देख रहा? अरे यह तो अपने ही राज्य के सैनिक और सेनापति व मंत्री कर्म सिंह है। तुम लोग इस तरह जंगल में एकत्रित होकर क्या षड्यंत्र रच रहे हो? महाराज, षड्यंत्र हम नहीं, हमारी किस्मत ने हम सबके और आपके साथ रचा है। चूंकि आप कई दिनों से शांति की तलाश में गए हुए थे, अतः आपको वस्तु स्थिति का जान जानकारी नहीं है। इसी के साथ महामंत्री के छोटे भाई मंत्री कर्म सिंह ने राजा को पूरी बात बता दी। तो गाइस, ये वाला पार्ट यहीं तक था। अगले पार्ट के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।